राधे राधे। एक प्रश्न बहुत सुंदर आया कि व्रत के दिन भोजन क्यों नहीं करना चाहिए, अन्न क्यों नहीं ग्रहण करना चाहिए। तो देखिए, वस्तुतः तो सबसे पहले हम ये जानें कि व्रत का मतलब क्या है। व्रत भूखा रहने का नाम नहीं है। व्रत आपके मन, आपकी बुद्धि, आपके विचारों की पवित्रता को ही दर्शाता है कि आप व्रत रखते हैं। सत्यनारायण की जब हम कथा सुनते हैं तो सत्यनारायण की कथा में कहीं पर भी ये नहीं लिखा हुआ कि किसी व्यक्ति ने सत्यनारायण की कथा सुनी है। हर जगह उल्लेख यही आया है कि सत्यनारायण का व्रत किया है। व्रत का अर्थ है सत्य का व्रत, कि हम पूरे दिन झूठ नहीं बोलेंगे। इसी प्रकार से अन्य व्रत हैं जिन व्रत में हम विशेष रूप से हमारा मन, हमारी बुद्धि, हमारे विचार सात्विकी बने रहें, हम निरंतर भगवान का भजन करते रहें, इसके लिए व्रत बनाए गए हैं। भोजन ना करने का एक कारण ये भी है कि अन्न ग्रहण करने से शरीर में आलस्य उत्पन्न होता है, तो शरीर में आलस्य ना आए और पूरे दिन व्रत के समय हम निरंतर भगवान का भजन करते रहें, उनका स्मरण करते रहें बिना किसी आलस के, इसलिए अन्न का निषेध बताया गया है। उपवास भी इसीलिए उसको कहते हैं कि हम उपवास रख रहे हैं, वही दूसरा उसका नाम है। तो विशेषतः रूप से साइंस और विज्ञान तो यही कहता है कि अन्न इसलिए ग्रहण नहीं करना चाहिए ताकि शरीर में आलस्य ना आए और निरंतर हम भगवान का स्मरण करते रहें, भजन करते रहें, इसीलिए ये व्रत में अन्न का निषेध बताया गया है।